तो बच्चों आज हम लोग क्या पढ़ेंगे यहां पर उपर देखो तो सब लोग क्लास नाइन्थ एंसी एर्टी मैट्स एकसरसाइज 2.1 लेकिन इस 2.1 को सुरू करने के पहले इसके पीछे की कहानी समझना जरूरी है जैसे इसे क्या बोलते हैं बहुपद, पॉलिनॉमियल बोलते हैं तो इसका कंसेप्ट सीखना जरूरी है नहीं तो फिर ऐसे हम कुईश्चन करवा देंगे तो तुम्हें इसे ताक्ते रजाओगे मू बनाके और फिर बात में कहोगे एक को समझ में नहीं आया सब फालत हुए वैसे कर दिया मजा नहीं आया तो समझ में आये मजा भी आये इसलिए आप लोग पहले कंसेप्ट सीखो तो बच्चा लोग बहुपद की अगर बात करें तो तुम्हें ऐसे ऐसे मिल जाएंगे नए नभीले ऐसे तीन एक्स प्लफ नाइन एक्स का स्क्वायर प्लस वन कहोगे यह तो हम कहीं देखे थे बच्पन में देखे थे ना बच्चा ऐसे ऐसे मिल जाएंगे बिटा ऐसे ऐसे बड़ा तेड़ा मेड़ा मिल जाएंगे ऐसे मिल जाएंगे लेकिन इनके बारे में हम इनकी यह सब जानोंगे तो थोड़ा सा तुम्हें मज़ा भी आएगा और तुम्हें समझ में भी आएगा चलो आओ जल्दी आओ फट फट दिलीब सिंग ठीक है कमेंट आ रहा वह आ रहा वह आ रहा है चलिए पूजा कुमारी गुड इबनिंग अधिती गुपता पुस्पलता काजल कामा घानी जी यह सोधास ठीक है सबका कमेंट आ रहा है बेटा देखो तुम्हारा क्या नाम है मिश्टर निकुल तुमको निकॉल देंगे हमें यह भी जान लो यह तो तुम चुपपे पढ़ लो चुपपे पढ़ लो चलो अचा एक बात बताओ क्या यह सभी बाहुपद है जो इस स्क्रिंपे मैंने लिखा है यह नहीं है हां मुझे लग Cornu को सब्सक्वर इ 앞으로 क्या है कि यह पाई ऑइड बाहँपद है जो एक त 파다 दिया ना कि नहीं है है ना की नहीं है देखो है या नहीं है इसके बारे में तो हम अभी कुछ नहीं कहेंगे बस इतना ही कहेंगे कि अभी आप देखते रहो बस और हाँ एक चीज और मैं नहीं बोला बहुत देर से देखो यार बच्चे 100 प्लस हुए नहीं आप लोग जल्दी से कलास को सेर करो नहीं तो भाई दिल न तोड़ो हां मन नहीं लगरा जान लो ऐसे अगर सो से कम बच्चे हैं तो बिल्कुल मजा नहीं आरी जान लो सभी जितने भी साथी जुड़े हो ना आप तो बहुत ही प्यारे हो हमारा बात मानते हो तो आप जल्दी से अपने वाट्सअप ग्रूप में अपनी वाट्सअप स्टेटस में हर जगा इस लिंक को सेर करके आ जाओ ना बाब जल्द सेर करने के बाद फिर आओ तब हम आपको बिस्तार से बताते हैं ठीक है बच्चा चलो कर दिये सभी बहुत देर ना करो ऐसे मजा नहीं आती हुआ जल्दी करो ऐसे सही नहीं है जान लो देखो थोड़ा मुझे लग रहा है जूम भी कर रहा है क्योंकि मैं हट जाता हूं तो मुझे खोजने लगता है कहां गया कैमरा हमारा जो है बीज गड़ितिये अब ऐसे उल्टा लिख रहा है का देखो समझो है आप आप सभी जल्दी से पहले सेयर करके आओ नहीं तो ऐससे फिर मजा नहीं आ रही है जान लो मैं बार-बार बोल रहा हूं जल्दी सेयर करके आओ तुरंत बीज गड़ितिये बेंजक बाई हिंदी ये गलत हो सकती है मुझे नहीं मालूम लेकिन इंगलिस सही रहेगा ठीक है इसे बोलते हैं अलजेवरिक इक्स्प्रेशन ठीक है बच्चा तो ये जो तीन मेहमान हैं इनका इतिहास जानना बहुत जरूरी है तब हम बहुपत सीख पाएंगे आसानी से समझ पाएंगे और जो इस कलास को सेयर नहीं करें है न बच्चा सेयर कर दो नहीं तो जान लो अब सीधे सीधे बोल रहा था भी तक फटा-फट अटा देंगे जो नहीं कर रहा जान लो चल दी ठीकर कर की आओ दुरनता ऐसे मजा नहीं आ रही ही चलो देखो मैं सुरू करूँ टाइम बेस्ट ना हो हमारी ये भरपूर कोशिस होती है कलास पहले से सिड्यूल रहती है तुम लोग पहले से आके सेरवर क्यों नहीं कर देते हो भई तेज नारायन सिंग बेटा तेज नारायन सिंग कमेंट आ रहा आपका जो बच्चे कमेंट नहीं कर पा रहे हैं वो चैनल सब्सक्राइब कर लें क्योंकि बिना सब्सक्राइब के कमेंट नहीं आता है ठीक है बच्चा ठीक है बाबू तो चैनल सब्सक्राइब कर लो तो आप important है अगर आपको यह आएगा तो concept इसे मानेंगे कि यहां पूरा clear है चरपद या variables means वो होता है यहां से समझो जैसे a b c d मतलब डाट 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 जेड तक कुछ समझ में आपको यानि a से लेकर के जेड तक के जितने भी later आपको कहीं भी मिलेंगे वो चरपद होते हैं जिने variable कहा जाता है क्या कहा जाता है बरियबल कहा जाता है कुछ समझ में आया जैसे अगर मैं तुमसे पूछा कि p क्या है यह चरपद है कि नहीं है अगर मैं पूछा r क्या है बरियबल है हां है z क्या है एक यह वरियबल है है चाहिए सको कैप्तल में लिखो चाहिए माल में लिखो मतलब इसके वही हुआ सब का हां छो हुआ कि समझे रहो ना तो आप कुछ समझ पाई कुछ समझ में इसा पाई कि अ गंगा पाटिल ओनें hayır समझ में अब आप आपसे एक सवाल यहां से पूछा जाए कि चरों की संख्या कितनी होती है नंबर आफ वरियेबल यानि टोटल नंबर आफ वरियेबल कितने हो सकते हैं तो भाईया हो ABCD में कितने अच्छर तो कुछ ऐसे नलायक है जो कहेंगे 4 अच्छर ABCD अरे इडियाट ABCD का मतलब किवाल D तक नहीं A to Z गिनना है 26 लेटर अच्छा ना कितने 26 ना रिया पटेल बहुत पीछे हो गई हो बहुत अच्छी बात है तुम अभी और पीछे हो जाओगी हां जब क्लास में देखोगी हर दिन तो काम तो को खीच के पकड़ के लाएंगे का आगे पढ़ाया तो जा रहा हर तो यह चीज आप समझ गए A से लेकर के Z तक के सभी लेटर जितने भी हैं वो सभी क्या कहलाते हैं वरियेबल कहलाते हैं इसके बारे में आपका तो बात यहां पर क्लियर हो गई तो यहां पर आगे बढ़ते हैं समझो A से Z तक के सभी अच्छर क्या कहा लाते हैं बच्चा दूसरा आता है कांस्टेंट यानि की अच्छर पद क्या होते हैं जितनी भी गिंती की संख्याएं होती हैं जैसे तुम कुछ भी गिंती की संख्या मान लो कहीं भी कुछ भी अनंत तक जैसे 1 से ले करके लेकिन 0 से नहीं हैं पर 0 अगर आएगा कहीं तो कोई मतलब नहीं निकलेगा यानि आप कह सकते हो कि वो संख्याएं जिनको हम गिन सकते हैं वो सभी क्या कहलाती है बच्चा अचरपद या कंस्टेंट कहलाती है क्या कहलाती है कंस्टेंट कहलाती है अचरपद कहलाती है समिक्षा कुमारी आरा समझ में, पूजा आरा समझ में, हर्स कुमार, चिराग, चिन्टू, मनोज कुछ बच्चों की सिखायत है कि मेरा नाम नहीं बोलते हैं अब इडियर तुम पहले कमेंट करो ताब बोले ना, तुमारे मुँमें तो दही जमी है हाथ में पता नहीं गोबर लिये हो, क्या लिये हो, मालूम नहीं, कमेंट नहीं कर रहे हो तुमें जो एक काम मालूम चले और नाम बोलने इस वसे कुछ मिलना है नहीं बेटा अच्छा काम करो गे नाम होगा अगर तुम नाम के पीछे पढ़ोगे तो नाम नहीं होगा यही तो एक मुसीबत है इनसान जो चाहता है ना उसके लिए कुछ करम करना पढ़ता है करम नहीं करोगे तो नहीं होगा तो बच्चा यह है दाल यह है चावल दाल चावल एक में मिला के पकाओ तो क्या बनता है खिचडी बनता है ना दाल चावल दोनों एक में मिला के पकाओ तो क्या बनता है खिचडी तो इन दोनों को मिला के क्या बनता है खिचडी नहीं बनेगा यहाँ यहां बीजगड़ती है बेंजग बनेगा, अलजेबरिक इक्सपरेशन बनेगा, ठीक है, क्या बनेगा यहां पर, अलजेबरिक इक्सपरेशन बनेगा, तो चलो, कोई अलजेबरिक इक्सपरेशन आप लोग बताओ, एक बार कोई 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 करके बताओ, मैं देखता हू तो बेटा बीच गड़तिय बेंजक क्या होता है जब कोई एक चर और एक आचर मिला के बनाते हैं जैसे माल लो मैंने एक चर ले लिया X और एक आचर ले लिया माल लो 3 इनका गुड़ा करेंगे तो क्या बनेगा 3X तो 3X क्या है अब ख़िच गड़ितिए बेंजक है अब खिचड़ी नहीं कह वोगे इसको गड़ित की हमाँ सामें खिचड़ी बन गई नहीं ये एक चरपद है ये अचरपद है ये क्या बन गया एक बेंजक बन गया अब इसमें एक वर्ड और तुम्हें मिलेगा आगे वो क्या है गुडांक गुडांक means coefficient ठीक है तो बट्टा गुडांक का होता बच्चा गुडांक क्या होता है जैसे तीन यक्स है ना तो जो यक्स है ना इसके साथ में जो गिंती लगी है लटकी हुई है वो क्या इसका गुडांक है यनि हम बोलें X का गुड़ांक क्या है X का गुड़ांक क्या है तो बिटा X का गुड़ांक 3 है अगर मैं तुमसे पूछ हूँ कि Y स्कॉायर इसमें देखो हैं पर 17 Y स्कॉायर इसमें Y स्कॉायर का गुड़ांक क्या है तो इसमें Y स्कॉायर का गुड़ांक क्या है बताओ 17 है यानि जो variables के साथ में number लगा है वो क्या है उसका गुड़ांक है coefficient है समझ में आया ललू सभी समझ भाए ना तो छाप लो फटा फट छाप लो फटा फट जल्दी से विलकुल देर ना करो बहुत जल्दी लिखो इसको उसके बाद आगे बढ़ते हैं ठीक है जल्दी करो फटा फट चलो चले आगे चलिए इतना लिखिये पहले लिख लो भाई लिख लो मैं सामने से हट जाता हूँ चलिए आगे बढ़ते हैं इसको मिटाते हैं तो यहाँ से आप लोग कुछ समझ पाए कि नहीं बताओ अगर नहीं समझ में आया तो बिलकुल आप टेंसन मत ले ना बस मुझे बता देना कि यहां नहीं समझ में आया ठीक है लेकिन जो टाइम से आये हैं जो चच्चा लोग अभी अभी आये ना उनके लिए नहीं, उनकी हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है क्योंकि वो टाइम से जुड़ते नहीं है, तो हम कुछ नहीं जानते उनके लिए, सबको समझ में आया, चलिए, तो हम लोगों ने क्या पढ़ा, वरियबल, कंस्टेंट और अलजेबरिक एक्सप्रेशन, ये तीनों, चारों, इन सब की पहचान कर लिया, आप सभी गुड़ांक भी पढ़ लिए ना बच्चा, तो अब इन में थोड़ा सा हमारी ये कोशिस है कि आपका बिल्कुल बेसिक क्लियर हो जाए, इसके आधार पर, नहीं तो आप जब कुद से कर लें, मतलब मुझे बताना ही ना पड़े, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमें इनको ठोंक ठोंक के तयार करना पड़ेगा, जिससे कल ये अपने आप सब कर ले जाए, हाँ, चलो भई, सभीता कुमारी कमेंट आ रहा तुमारा ठीक है, चलो अच्छा है, संकेत, सुनिल कुमार गुपता, राम राम भी, राम राम, चलो, तो बच्चा अब हम देखेंगे चर पदों का जोड़ना, घटाना, गुड़ा भाग, यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको समझना है और सीखना है, जैसे मानलो कि मैंने लिखा तीन एक्स, और इसमें मैंने सजातिये पद, यानि लाइक टमस, और एक होगा, बिजातिये पद, आज के इस जमाने के हिसाब से समझें, तो सजातिये पद का मतलब होता, जो अपनी जाती का लोग हो, यहां जोचे कोई ठाकूर है कोई ब्रामण है कोई यहीर है कोई कुर्मी है समझ रहो तो वह अपने अपने विरादरी की बात होगी यहाँ पर समझ पा रहे हो कि नहीं सजातिय का मतलब यही हुआ बैवारी ग्रूप में अगर तुम्हें समझाएं तब लेकिन अभी यहां पर तो यह सब बताओ कि नहीं नहीं गड़ पड़ा जाएगा यहां पर समझो सजातिय बद को इंगलिस में बच्चा लाइक टम्स बोलते हैं या पताओ जैसे वे पड जो चर और घात दोनों को मतलब एक परकार से एक्वल करके चलें मतलब अगर हम सिधा सिधा अगर एक सब्द में बोलें इस कहानी को भी ना गुमाये हुए तो जिन दो पड़ों के चर और उनकी घाते समान होती हैं वो सजातिय पद कहलाते हैं ठीक है जिन दो पड़ों की घातें और चर समान होते हैं वो सजातिय पद कहलाते हैं तो सबसे पहले इनका जोड़ना घटाना तो तुम छोड़ दो पहले सजातिय पद सीख लो तब जोड़ना घटाना सीख हो गई ठीक है बच्चा तो देखो इनको हटा दो पहले अभी इनको हट कि यृष यह बता है कि कमेंट करके बताव जल्दी से तो वाई कितने लोग है ऐसे जिनको सजयातिये पता आता है लाइट मुझे लग रहा बहुत ही मायकाच कि अगा मैं दिख पा रहा हूं कि नहीं देखो मैंने होल्ड किया एक एक मिनट के लिए हमें लग रहा है सब कमेंट नहीं कर पा रहे हैं बहुत दुख दर्द के साथ कमेंट कर रहे हैं तभी ज्यादा कमेंट नहीं आ रहा है न कब आई यहीं न एक मिनिट रुक जा भाई रुक जा ये सब बहुत गरी आ रहे हैं मनीमन ठीक है तो बहुत ज्यादा कापी पेश करते हो तब वो तो नहीं ठीक है देखो एक बात और बता दें जो बच्चे सिर्फ पढ़ने के उद्देश से आये हैं वो पूरा कलास देखेंगे जो बच्च यहां पर हम कुछ खिचडी माडल लिख रहे हैं इन में से तुम ढूड़ोगे जैसे तुमको मैंने बताया ना एक्जामपल सभी लोग जानते हो खिचडी तुमें दे दिया बनाके बोला जा इसमें बीटा दाल दाल निकालो तो तुम दाल दाल भी निकाल लोगे ना भी ऑसा है अजड़ा और यहां पर मैं लिख रहा हूं तेन अक्स का स्वाइर और बच्चा एक ठी और है को बने दद्दा कौण सा हो कूं सिर्ध को पंधरव य इक्स और यहां पर हूं तर यकस के बाद है एक यक्स का स्वाइर यह बता इसमें कुछ सजाती ये पद हैं की नहीं कुछ सजातिय पद है बोलो इसमें क्या कुछ सजातिय पद है जो मैंने लिख रखा यहां पर हैं सजातिय पद हैं बोलो देखो मैं इसमें ढूंडता हूं सजातियAY पद यह निलाइकरम्ट सबसे पहले सजातिय पद και लिए हम देखते हैं उनकी गहात बराबर होनी शॉरी मतलब जो चर इसमें वह ऊसमें भी होना चाहिए अगर उसमें एकस है तो उसमें भी शॉना चाहिए जाती मतलब समझे रहो ना तुम मैंने भी एक जांपल दिया था चलो तो बच्चा इसमें अगर हम तीन एक्स को ले ले तो क्या इनके जैसे सकल सूरत का और कोनों है हमे सोचो धूणो है की नहीं आमन सिंग बेटा नहीं पता है तो सीफो तब आएगा ना पढ़ोगे तब आएगा न कलास याद रखना साम को साथ से आठ डेली साम को साथ से आठ मैथ और सुबा उट जाना सो करके सुबा साथ से आठ वजे के बीच में साइंस होगा तो टाइम तो नहीं बूलोगे ना सुबा भी साथ से आठ साम को भी साथ से आठ सुबा साइंस साम को मैथ इंगलिस का कलास जल्दी ही चलेगा बस हम आपके लिए नया टाइम बताएंगे थोड़ा सा बेट करो तो बच्चा तीन यक्स है फिर पांच वाई स्क्वायर है फिर यक्स है देखो अभी मैं देख रहा हूँ इसमें क्या है तीन यक्स में यक्स है ठीक है इसकी घात की बात करें तो जिसके कुछ नहीं होता ना उसकी घात एक माना जाता है तो ये क्या है एक गात है इसमें तो यक्स है ये नहीं छोड़ दो इसमें यक्स है लेकिन गात बराबर नहीं है हमें इस गुडांग से कोई मतलब नहीं है सिर्फ गात देखना है और चर देखना है बच्चा चर तो इसमें भी यक्स है, लेकिन गहाद इसमें एक होनी चाहिए, इसमें दो है इसलिए यह नहीं है इनको पकड़ लो जो मिल गए है, इनको छोड़ना नहीं, चलो इसमें यक्स है, लेकिन इसमें साथ में और भी चिर्कुट जुड़ा हुआ, वाई तो ये सजातिया नहीं है इसकी powin जाता है इसमे भी एक्स इस जाए लेकिन इसकी घाट जाता है इसमें तो फैनी दोखे जो नहीं आप की mira यक्स तो इसकी घात क्या एक है अब तुम कहोगे इसमे तो गुब जी तीन नहीं हैं में तो तीन है तो इसके गुड़ांग से कोई मतलब नहीं है तो बच्चा इसका जो साथी है वो यक्स है इन दोनों की जोड़ी बन गई अपनी बस अब इनके साथ और कोई दूसरा बीच में नहीं आएगा अब तुम कहोंगे का दू दू लोग के जोड़ी यह बनाते है ढूआर वहाद वहली का जोंड़ी ita पूरे में केवल दो ही पद से अप्द इस तरह के थे इसलिए मैंने दो लिख लेए बाकिया और होते तो वह भी इसी में आते ऐसा कोई रोप नहीं कि shelfal 2 लए जो सजाथिये पढ़ यह दोनों क्या हो गए सजाथिये कि उक्त धातों और इनका जो चर वो बाबर है अगर बच्चा दूसरा पधना थेश difficil है सब्सक्रांगे कला करक्íamos झार्दम सब्सक्रेंट किल लिए killed कोई सजातिये पढ़ाई बैया कोई है बिजे संकर पांडे सोनु यादो चिराग रूपेस राजा बाबु मनोच सिंग बेटा मनोच सिंग पढ़ लो काजल के पीछे ना पढ़ तुम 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 अच्छी बात है इतना देर से मैं देख रहा हूँ तुम्हारे काजल लगने की जो है ना कहते है ना गुझाई सब खतम हो जायगा इसलिए तुम पढ़ाई लिखाई कर लो पर अच्छा है पढ़ाई लिखाई कर लो भी टाइम है चलो और जितने भी बच्चे अभी अभी जुड़े हैं भाईया इस सेशन को लाइक नहीं करें बाबु जल्दी से लाइक करो यार ऐसे मजा नहीं हरी जान लो जल्दी से जितने भी बच्चे जुड़े हैं फटा फटी सेशन को लाइक करें तुरांत देर ना करें बहुत बिल्कु ठीक है, देखो बाई, लीजेंड गेमिंग ने बताया है, बहुत अच्छे हरसित, देखो यहाँ पर समझो, पांच वाई का स्क्वायर ना, इसमें सबसे पहले वाई का स्क्वायर खोजो कहीं, इसमें तो है नहीं, यह तो हो गया, इसकी हो गई अब इससे कोई मतल नहीं है, इसमें देखो वाई है नहीं, इसमें वाई है, वाई है लेकिन वाई का घात एक है, अगर तुम देखो तो यह जो घात लगी थी, इसमें दो यक्स पे लगी थी, वाई की घात एक थी, तो बच्चा हमें वाई की घात दो होनी चाहिए, एक नहीं होनी चाहिए, इसमें देखो वाई है नहीं, इसमें है, वाई का घात दो है, पंदरा है तो कोई मतलब नहीं है, हमें केवल घात बराबर चाहिए और चर बराबर चाहिए, इसमें और दोनों कोई नहीं है, तो ये दोनों क्या हैं आपस में सजातिये हैं, समझ में आ रहा है कि नहीं पहले जाती है तो मैं ना बताओ इसको सिधा-फिदा कहो तो मैं चैप्टर पे चलूँ ख़तम कर दूँ तुम्हें भी पढ़ना ना पड़े और मुझे भी पढ़ाना ना पड़े अधित्य कुमार बेटा क्या लिख रहा है तुम एक एमें क्या लिख रहा है कैमें सब अरे थोड़ा सांस लेने के लिए इस पर छोड़ दिया करो चलो देखें आगे बढ़े तो यह हो गया अब अगर आप यहां पर देख पा रहे हो तो भाया यह इन सब की क्या हुआ जोड़ी बन गई जिनको जिनको मैंने घेरा उनकी उनकी होजाट करें तो 31 ounce का स्काइष और आपस में क्या हो गए सज्जास आपकर इनको कोई और श्टायल में गेर लो ये लू है कि पीड में चलो यह दूनों हो गए अब यह दोनों भी सजाथिए हैं में कreck सिण爸 डो है इसमें वर एक घा तो यह सजातिए पदह है सभी लोग सीख गए ना सभी सीख गए न कौन बत्ते मीजी कर रहा भाई कोई गड़बड कर रहा है का बताना अगर कोई करेगा गड़बड तो सब लोग एक साथ में कमेंट करना उसे एकदम से ब्लॉक कर देंगे हम बेटा या सराज सिंग पढ़ लो हाँ अमन सिंग ने महिमा सर फोन अमरे भाई का पढ़ रहे हैं हम तो तुमको बताने की कौन सी जरूरत है दादी तुम पढ़ो या ना पढ़ो कोई पढ़े कुछ लोग ऐसे होते हैं अपना बहुत अच्छा से परिचे देते हैं सर फोन मेरी दीडी का है पढ़ रहा हूं मैं कोई बढ़ रहा है तुमका है कमेंट कर रही है ऐसे तो को मतलब नहीं है चलो तो यह आप लोग इसमें लाइक एंड अनलाइक टम्स समझ गए सजाती है और बिजाती है पन समझ गए तो बच्चा अब मैं सोच रहा था कि आपका यह क्लियर हो जाए बेस इसलिए मैंने इसको करवा रहा हूं हम समझ रहा हो न अब इसमें मैं थोड़ी सी और कुछ आपको आगे एक्स्पलेंग कर देता हूं उससे समझो इनका पूरा नाम है दीपक सोंधिया भाई यह मुझे लग रहा बाहर के कहीं उपी विहार के तो नहीं है यह तो यूपी विहार वालों में हमारे जानते हो कि नाम कैसे कैसे होते हैं सीधे साधे बगवान के नाम पर होते हैं राम लखन स्याम करन हनुमान दीन गया इसे नाम होते हैं हमारे यूपी विहार में अक्सार पहले होते थे अब तो नहीं होने लगे हैं जमाने के अकॉर्डिंग तो आगे बढ़े हैं क्या हो रहा था आगे ठीक ठीक है चलो तो हम पढ़ रहे थे बर्येबल सेन कांस्टेंट तो बच्चा अब मुझे यह बताओ कि तीन एक्स प्लस एक्स प्लस दूई और प्लस एक्स का स्कॉयर और प्लस तीन अगर इसको हल करोगे तो कितना आएगा देखो आज मैं एक्सरसाइज नहीं शुरू करूंगा आज मैं सिर्फ आपको सिखाऊंगा ठीक है बेटा रोही सिंग तुम बहुत ज्यादा आगे अगया तो बच्चा इसको क्या करना है इसे हमें छोटा करना हम अलो ऑल करकिंगे जो भी हलो इसमें तो आप इसमेंघो पकड़ो इनको तीन अक्स है और ये क्या यक्स है ये दोनौ सजातिये पद हैं मैं इन दोनों कि आपस में क्या में समझ गया है कि नहीं कुछ समझे यह दून आपस जूड़ जाएंगे मतलब साधी नहीं हो जाएगी क्योंकि यह term समय मैंतमेटिक जल क्या है वर्ड है समझ रहा हो ना यह जो और भी बच्चे होते कुछ उनको समझा देते तो तो यहाँ पर ऐसे समझे लो जो समान समान्चर होते हैं उनको आप माननो पानी और चीनी नहीं नमक माननो आसर। रहेगा पानी और पिसा हुआ नमक आप यह बता अगर पानी में नमक डालो के घुल जाता है तो बच्चा जो सजातिय पद होते हैं वो आपस में घोल जाते हैं मतलब एक नया पद बना लेते हैं आप समझ रहे हो ना जैसे पानी में अगर चीनी घोल हो तो क्या बनता है अब केहां क्या बोलते हैं बताओं हमारे यहां तो भई सर्वत बोलते हैं अगर पानी में चीनी गोलो तब लेकिन यहां पे क्या बोलेंगे यहां पे तुम्हें बाद में बात करूँगा पहले तुम बताओ आगर चीनी-पानी गोलते हैं, तो क्या बनता है एक नया-पत-सरबत बनता है, बनता है ना? पिने योग पी पदार्थ बनता है लेकिन अगर तुमसे हम बोलें कि बच्चा, चीनी में तूम कंकड पत्थर गोल दो अरे सानक वाली गिट्टी दा गणत दो एक मुठा तो उसी तरह ये बिजातिय पद होते हैं पानी और पत्थर की तरह होते हैं वो अपस में मिलते नहीं है उनमें बीच में उचित दूरी बनी देती है कभी पास नहीं आते हैं, समझ रहो? चलो देखो, यहां पर समझो तो यह दोनों का है भाईया? यह चीनी और पानी है, इनको मिला के सरबत बनेगा रस बनेगा मतलब तो यह क्या हो जाएंगे? दोनों जूड़ेंगे तीन और यह एक यहां पर एक चीज और छूट गया था बच्चा देखो, जैसे यह तीन यक्स है और यह यक्स है न तो जुड़ता है तब इनका गुड़ांक गुड़ांक जुड़ता है क्या जुड़ता है भाईया? गुड़ांक गुड़ांक जुड़ता है हमेशा coefficient आपस में जुड़ता है और इन पद से कोई मतलब नहीं होता है जैसे इसमें देखो अगर तुम इसका गुडांग कितना है कोई बताए कितना है इसके आगे पीछे कुछ नहीं दिख रहा दिसका गुडांग हमेशा 1 माना जाता है और इसका गुडांग क्या है तीन है तो तीन में जोड़ोगे फाइनल में क्या होगा चार होगा समझ में आ उसके बाद अब प्लस टू आप देखो ये दो क्या है एक अचरपद है न एक कंस्टेंट है न इसमें और भी कोई अचरपद है ये चच्चा देखो पगल है न एक तीन तो ये दोनों आपस में जूड जाएंगे तो कितना जाएंगे पांच अब इनका कोई साथी है नहीं त ये कक्षा 9 का चैप्टर नंबर 2 सुरू करने के पहले मैं उन्हें कांसेप्ट सिखा रहा हूं याद रखना जो भी बच्चे नए जुड़े हैं कालास 9 का NCRT Mathematics चैप्टर 2.1 यानि exercise 2.1 सुरू करने के पहले मैं ये कांसेप्ट सिखा रहा हूं जिससे जब चैप्टर करा जाए तो पूरे चैप्टर में तुम्हें कोई मुसीवत ना है इसलिए मैं इसको सिखा रहा हूं आज एक दिन ठीक है क्योंकि बहुत से बच्चे हैं जो कमजोर होते हैं इन सभी पार्ट में उन्हें मालूम है कि वो कितना पढ़े कोरोना बैच में बिना पढ़े पास हो उनके बगवानी मालिक हैं योगी पापा तो मालो चले जाएंगे कादु शाल बात उनकी तो क्या होगी मालूम नहीं है बच्चों की अभी पिर आएंगे लावाद में बाद में तैयारी करने आएंगे तो दुख पावर पाँच उनका मलूम है निकाह होगा तो क्या मैं सोच रहा हूँ कि सिखात हूँ जिससे थोड़ी सी बाद के लिए मुसीवत कम हो जाए चलो राज बर्मा बेटा तुम तो जाने वाले हो अब इसमें जब आंसर लिखते हैं फाइनल तो सबसे बड़ी घात पहले लिख देते हैं फिर उससे छोटी घात लिखते हैं फिर उ 2200 पार हो जाये जल्दी चलो तो बच्चा एक और बतादो मुझे आप गर्ण करके क्या इससे जोड सकते हो आप जल्दी बताओ टीन एक्स काzen काई प्लस इच्छा कुमारी, भाई देखो, तुम लोग गडबड कर रहे हो, जान लो, बात्चीत ना करो, चलो, इसको सरल कर सकता है, कोई एनिवन इसमें से, बता दे जल्दी से, अगर कोई कर सकता है, तो, मनु राजपूत, कितना आएगा, अरे, इमें तो बड़ा पानी है, यार, मै नीचे मैंने एक equation दिया, इसे तुम्हें simplify करना है, थोड़ा सा सरल करके इसे आसान भासा में परस्तुत करना है, देखो बच्चा, अगर तुम इसे अच्छे से नहीं पड़ोगे, तो जब मैं chapter कराऊंगा 2.1, तो तुम्हें समझ में नहीं आएगा, तो मैं तुम्हें लिखने वाले नहीं हो, बेटा, चलो, तीन एकस का square है, ये जुड़ेगा नहीं, क्योंकि ये 9 एकस है, ये सजाती है, ये बेटा जुड़ेंगे, इनके गुड़ांग केक है, इनके 3 है, तो मैं यहां पर हल करूँगा उपर, फाइनल में 4 एकस का square हो जाएगा, बेटा, य ये क्या है, यकस है, इसकी भी पावर वन है, ये दोनों जुड़ के 10 एकस हो जाएंगे, और ये बच्चा जुर रहे हैं, अकेले हैं, इनका कोई साथी नहीं आगे पीछे, तो ये अकेले बैठे रहेंगे, वैसे जैसे किसी स्कूल कालेज में आप देखो, कोई ऐसा आप सभी को, जो आप लोगों ने 200 प्लस कर दिया, वेरी गूड बच्चे, बहुत अच्छे, चलिए, तो ये आपका क्या हो गया, ये सरल भासा में, मतलब इस परकार से कहें, तो इसका सरली करण हो गया, मतलब सिंप्लिफिकेशन कर दिये, या फिर इसे हम हल कर दिये, जह हाते नहीं हो, यहां पे सिर्फ पढ़ाया जाता है, देखो समझो, अगर मैं तुम से बोलूँ, अब कुछ लोग कह रहे होंगे, तीन-तीन काहे लिखरा बार-बार, ये मेरी खोपड़ी में आके बिना मतलब को बैठ गया, जल निकल, चलो, पांच यक्स का घाद दो, और इसमें तीन, और ये यक्स का घाद 5, बच्चे अगर इनका दोनों का गुड़ा खरा जाये, तो क्या होगा, जल्दी बताओ, क्या होगा, अगर इन दोनों का हम मल्टीपल करें, तो क्या होगा, चलो, जल्दी बताओ, देखो, ये कलास उनके लिए भी है, जो बेसिक शीख पारे में देख रहा हूं क्योंकि वो चैनल सब्सक्राइब नहीं करें सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री होता है कोई पैमेंट नहीं लगेगा तुरन सब्सक्राइब करो आप भी कमेंट करो जिसे देखो निपेंदर कर रहे हैं दिब्या दावत कर रही हैं तरुसुना कर रहे लालिमा पवन राज विसाल सिंग बेटा बहुत अच्छे बहुत अच्छे अधिती गुपता देखो कुछ बच्चों ने इसके आंसर भी बताए हैं कुछ लोग कभी इसे देख रहें दात निकालके मारेंगे ना अंदर गुष जाएगा जान लोगा कोशिस तो करोगे नहीं कैसे कम बताएं नहीं करने में जो अचर नोस में उनका आपस में गुडा कर लेते हैं तूं इक्ना हो जाएगा याक्स गहाद में पंदरा कर सबें PHILI को समझ में आया आच्ए इक बात बताओ इसमें यह किसको नई समझ में आया जल्दी से बोलें क्या कोई ऐसा नहीं समझ में आया हां कमलेश राम बेटा तुम पढ़ाई कर लो तो अच्छा है कौन किसी राज्य से जुड़ा है वो तुम बाद में इंक्वारी करना है चलो हरीश कुमार कमेंट अभी कहां फास्ट जा रहा है अभी तो मैं पंद्रा सिकेंड का रोंक लगाया हूं अभी मैं रोंक हटा दूं देखो बाड आ जा यहां कमेंट की सबको समझ में आ गया ना मुझे लग रहा है चलो बच्छा एक और बताओ एक और बताओ तुम यह कंसेप्ट सीख लो तुम्हारे काम का है चलो दो आई नीचे तेन एक्स अच्छा यही बता दो कितना आएगा फाइनल में बहुत ही छोटा सा सिंपल सा ही क्वेशन है कितन इसमीना कभी और रोहित बिसाल चांदनी मनुराजपूत इक्स्पलोर अर्थ अमित सिंह बगुआना उज्वला चलो ठीक है बच्छा देखो समझो बहुत ही सिंपल लाई है वेरी सिंपल सा है आप इसे कर सकते हो इसमें कोई मुशीबत की बात नहीं है बेटा चलो ठीक है तो इसका अंसर जो मैं बता देता हूँ तुम्हें देखो तीन से यह तीन कट जाएगा चुकि ऊपर है और यह एक एक्स से एक एक्स क्या होगी घाते कम हो जाएगी मैं आपको अगर समझाओं वैसे हलके में तो तो फाइनल में दो यक्स वाई आएगा लेकिन एक्छुली होता क्या है मैं अगर पूरा इक्स प्रीन करूँ तो यह एक्स का गात दो हैना बच्चा तो यह की घात दो अपां एक्स का मतलब यह मतलब यह होता है यह समय से होगा तो यहाइए हैं तो फाइनल में दो एक्स का वाई अंसर हो जाएगा ठीक है समझ में आ रहा है न सबको तो बच्चों आज की क्लास बहुत बड़ी नहीं करेंगे खातम करेंगे आज कुछ काम भी है और सुबह साथ बजे आप लोग साइंस जरूर पढ़ना कल आपका जो पहला चेप्टर है पढ़ाया जाएगा आज मैंने इंट्रोडक्शन दिया था आप लोगों को साइंस का ठीक है और जाना नहीं कोई अभी एक बात सुन लो जो बच्चे कलास की नोटिफिकेशन नहीं पाते हैं वो क्या करें जो बच्चे कलास की नोटिफिकेशन नहीं पाते हैं वेटा वो पीवीर स्टडी का टेली गराम चैनल जरूर जोइन कर लें क्योंकि टेली गराम पे सारी कलास की लिंक भेजी जाती है आप प्यार से घर बैठे पढ़ सकते हो चाहे जब पढ़ो अगर आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा तो ठीक है तो टेली गराम एपलिकेशन गूगल करना पीवीर स्टडी ठीक है इसमें सतरा सौ से जादा बच्चे जुड़े हैं कच्छा नो के आप भी ज्वाइन कर लेना जैसे ज्वाइन करोगे बच्चा टेली गराम पे पीवीर स्टडी वैसे तुम्हें जितनी इसकी पीछे की कलास हुई है सारी कलास तुरंत मिल समझ गए ना तो आप लोग टेली गराम एप्लिकेशन डाउनलोड करके अपना अकाउंट बनाना उस पर पीवीर स्टडी जोइन कर लेना इसके अलामा हमारी सभी परकार की अपडेट को पाने के लिए आप पीवीर स्टडी को इंस्टाग्राम पर जरूर फालो करना ठीक ह होगा फलाने डेको आपको यह चीज मिलने वाला है एक नई बैच आ रही एक नया कलास आ रहा यह सारी इंफॉर्मेशन आपको हम ट्विटर फेस्बुक इंस्टाग्राम और टेली गराम पर यहां कुल देते रहते हैं बाकि यूटूब पैसा नहीं कि कोई मन में बात आई कि हाँ नई बैच होने वाली है तो मैं यूटूब पर वीडियो डालू नहीं इतना टाइम नहीं होता है तो सारी प्रकार की हमसे जूड़ी अपडेट पाने के लिए आप हमें हर जगा फोलो करें और बने रहें और घर बैठे पढ़ें बिल्कुल फ्री पढ़ें एक सब्सक्राइब करना घंटी की बटन जानते हो ना आल नोटीपिकेशन सेलेक्ट करना जिससे कि अगली कलास की नोटीपिकेशन आये सुबा साथ बजे साइंस कौन-कौन पढ़ेगा बता के जाओ सुबा साथ बजे साइंस पढ़ोगे ना विल्कुल सूरू से पढ़ाया जाएगा कल से पहला चेप्टर सुरू होगा हमारे आसपास के पदार्थ हमारे आसपास पेड़ पौधे जंगली जानवर गया भैस क्या चीज मिलता है क्या क्या चीज हम देखते हैं नदी पहाड पेड़ है ना तो कल सुबा साथ बजे आप लोग साइंस पढ़ना बिर्जेस दूबे जी सपना मीना कमेंट आरा आपका दोनी गुपता अधिती गुपता राजकुमार डाक्टर बंस रूपेस नरेस रात के नो बजे से भी कलास आएगी रात नो बजे से देखो कभी कभी वीडियो आता है आज भी वीडियो ही आएगा क्योंकि बहुत कम टाइम होता है रात के नो बजे भी आप लोग लाइब देख सकतो जिनको बेसिक नहीं आता है रात के नो बजे याद रखना मैथमेट से बेसिक तो बहुत बहुत थैंक्यू बच्चों मिलते हैं फिर अगली कलास में सुबा साथ बजे लेकिन उसके पहले अभी दो घंटाबाद रात